है हलो गाईज वेल्comb टु मुर्प चैनल आज के सो नए वीडियो में हम देखेंगे कू эконом मैंग्नेटिक फिल्ड द्य हुद एक करेंट उसका प्रोब्लम हम देखेंगे अब हम देखते हैं अबनेया चेप्टर है magnetic field due to a current इसका हम theory part पहले cover up कर चुके हैं अब इसके हम question पे आते हैं तो यह question आपसे magnetic field at the point P P पे आपको बताना है कि net magnetic field का value क्या होगा तो जहांचे देखिए इसका थोरा सा हम image बना लेते हैं तो इधर flow है यह एक square है इधर current का flow है 5A exactly इसके पूरे से square में 5A का current flow हो रहा है यह भी 5A है exactly इधर भी आपको 5A का current flow हो रहा है यह भी आपका 5A का है अब बीच का gap आपको पता है 5 cm है और इस इसके center पे P point पे आपको बताना है कि magnetic field का value क्या होगा अब दियान से देखिए magnetic field का हम direction जब भी हम निकालते थे db तो आता था dl cross r अब इसमें dl जो होता है यह वही होता है जिधा direction dl का जो direction होता है यह पहले बता है थे dl का direction उधर ही होता है जिधा direction क्या होता है current current का जो direction होता है वही direction dl का होता है और R जो होता है इसको कहते हैं हम लोग position vector इसको कहते हैं हम position vector तो position vector हमेशा कहते हैं कि initial से final की तरफ directed होगा यानि कि position vector इधर देखेंगे तो इसका अलग होगा इसका direction ये होगा ये आपका position vector हो जाएगा इसको आप नाम देते हैं डिल उदार है तो DL cross R वो क्या होगा समझे कि DL cross R से ही हम उसके magnetic field का direction निकाल लेंगे यह question बहुत ही लाजवाब है basic problem है जिससे आपको clear हो जाए हमको magnetic field इस square के बज़े से निकालना है और वो भी उसके center पे निकालना है so we will have to find the magnetic field due to this current carrying current carrying wire which have current 5 ampere in entire square and the side of a square is 5 cm अब आपको इसके center पे निकालना है उसके बाद यह diagonal है इस पे भी अलग-अलग से निकालेंगे तो पहले हम first part करते हैं तो ध्यान से देखेंगे DL cross DL cross जब हम क्या करेंगे DL का direction तो DL का direction आप hopefully आप इसको X axis समझ लिजिए तो कि I के तरफ directed है तो B का direction हम निकाल लेते हैं यानि magnetic field due to अब इसका नाम हम दे रहते हैं A, B, C, D तो due to A, B so magnetic field magnetic field due to हम क्या करेंगे A, B हम निकालेंगे तो A, B निकालेंगे तो DL का direction किदर होगा simply दिखाई देर आए कि X axis के तरफ है मतलब आई है और इसका direction किदर है position vector that is our initial to final अब नियाद चादेखिए अब जो होगा मतलब magnetic field वो क्या होगा इस दोनों plane के perpendicular होगा तो नियाद चादेखिए अब ऐसा कीजिए आप इसमें दो चीज लगा सकते हैं इसमें right hand thumb rule से आप देखिए तो आपको क्या है DL से आपको जाना है R तो DL का direction किदर है इदर है तो इदर से R जाईएगा तो क्या हो जाएगा अब दो ही चीज होगा इस plane के हमेसा perpendicular होगा या तो inside या तो outside अब DL cross R आप जब भी हम करेंगे तो क्या हो जाएगा इस plane से इस plane से ऐसे समझे की DL से R के तरफ है DL से R के तरफ है तो आप इस तरीके समझ सकते हैं DL से R के तरफ आप इसको इसका direction आप निकाल लिए तो आईए इसका direction हम निकाल रहे थे तो याद रखिए इसको आप ऐसा समझ सकते हैं कि X axis के तरफ ए डिरेक्टेड है positive X axis के तरफ है इसलिए इसका direction हम आई ले लेते हैं क्योंकि direction ही इसमें important है क्योंकि magnitude तो सब का सेम होगा क्योंकि सारा का distance सेम है सारा का current सेम है तो value तो सारा का same ही आने वाला है so magnitude wise तो सारा बराबर ही होगा अब ध्यान से देखते हैं magnitude तो सारा का magnitude जो B field का होगा है वो सारा का बराबर होगा लेकिन इसमें direction important है इसलिए direction पर हम जो basic lecture लिये थे वो लेक्षर से आप इसको clear कर सकते हैं तो तो यहां जिए एक्स-axis के तरफ डारेक्टेड है और कहते पोजीशन वेक्टर जो होता है initial से final मतलब इस वायर से जिस point पर आपको निकालना है उसे इसका direction यह है और इसका direction यह है दिय इदर है और आ इधर है तो डोनों का नेगेटिव जे हो जाएगा तो यह आप समझ लीजिए वहां से हम इसको ऐसे डारेक्शन ले रहे हैं और डियल क्रोस और मतलब जो हम इसका प्रिवियस लेक्चर लिए थे जिसमें थियोरी पार्ट कवर आप किये थे तो वह वाला लेक्चर आपके लिए बहुत इंपोर्ट क्रोस जे इसको हम कैसे निकालते थे आई जे और के अगर यह इस बाइट क्लोक वाइट सेंस में यह मूव कर रहा है तब तो ठीक है तो आई क्रोस जे करेंगे तो क्या हो जाए के अक यह का निगेटिव डारेक्शन निगेटिव डारेक्शन के लिए हम इसको क्रोस कहते है तो याज़न देखिए जब माइनस के का हो तो उसको हम क्या लेते हैं क्रॉस है जब यह प्लस के हो ता इसको हम लेते हैं डॉट तो द्हीं अब मैगżen चूठ सारा का सेम ही होगा क्योंकि धर्याज ग्रेंड का फ्लो भी ते और वहां से सेट Youtube याज़त्यisphere तो ती स्पल Yang तो सारा itself होगा exactly हम एभी के निकाल के फिर हम क्या निकालेंगे सिसे हैं ये विद निकालेंगे सब्सक्राइब rec धिर इसीडई का हम सारे का एक-वाइए करकर्ण निकालते हैं अब तो देल से खेलिए आप निकालेंगेम अनिष्ट मंनेटिक अदू तो बीसी अब बीसी मैगनेटिक फिल्ड डू टू बीसी अब जाए देखेंगे तो बेसी के लिए डीयल का जो डारेक्षन है वो किधर है जे में है जिसको जे लिख लेते हैं डीयल क्रोस आर डीयल क्या होता है जिदर करेंट का डारेक्षन है पॉजीशनवेक्टर Johann implül करेंग तो इधार हो जाएगा है क्यूंकि इस । पॉइंट पे ओंको निकालना है तो इनीशिल से पाईढल का जो डाइरेक्षन होता है यह इस पॉइंट सबके लिए लग लग पोजिशन वेक्टर सबके लिए vielen इसलिए को इसके लिए इसके लिए जा रहा है विश्यान सब्सक्राइब डानरी तो इसमें हम लिखते हैं और तो इसमें सिंप्ली आई है छय neurolog कि इसको आप नीगे-टिव-बार कर लेते हैं है है अब जे क्रोस आई है अगल क्या मुटछ ऊण कि आप जे क्रोस आई क्या होगा जे क्रोस आई क्टें क्लोग वाद दो युथ sensing महें जा रहे है कि कि तरफ से और नेगेटिव साइंड पहले से था तो है तो क्या जाएगा यह तो क्या हो जाएगा तो ही सार्स십ली ओजाएगा अब अब कौणसा बचाए एक BC तक पहुँचे अब हम यहां से पहुँचेंगे B से C के तरफ BC का निकाल लिए अब हमें से CD का निकाल लेते हैं अब हम निकालेंगे यह BC के थुरू आगे आपका DC बोलिए या इसको CV बोलिए क्योंकि CV डारेक्शन ज्यादा इसमें एफेक्टिव होगा अब हम देखेंगे जो बचा हुआ जैसे DC लेंगे अब DC के लिए हम कैसे निकालेंगे अब ऐसे ही निकालेंगे DC के लिए तो DC के लिए अगर हम निकालते हैं magnetic field B field B field due to DC DC अब देखेंगे इसका डारेक्शन X-axis के तरफ है और इसका डारेक्शन आपको किदर है Simply Y-axis के तरफ है So I into J That is K इसका भी आपको क्या आगया Simply K आगया अब कौन सा बचा अब Simply बचा AD AD के लिए अगर हम निकालते है Magnetic field due to AD Due to AD आई याद रखें Magnitude सब का सेम होगा Magnitude पर कोई impact नहीं परने वाला है तो ध्यान से देखें इसका हम अगर निकालते है AD का AD में डारेक्शन क्या है DL का direction J है DL का direction J है और Position Vector Position Vector का direction Simply I है इसका direction J है और इसका direction I है जिसका value आपका आजाएगा Simply J in 2 I Gian आ चेह इंटु आई एंडी ख्लोग वाइस एंस है तो यहां से आगी आपका सिंपली मानस के अगर आज़ेगा एक डूसरे को अगर हमनेट एल्रक्टिक फिल्ड का बैलू निकालेंगे तो शारे को एड़ कीजिएगा तो यहां ज़से देखिए यह माइनस के कि यहां से आपका माइनस के यहां से आपका क्या रहा है प्लस के और यहां से आ रहा है माइनस के, सब एक दूसरे को cancel कर देगा, प्लस के, यह यह आपस में cancel, so net, magnetic field at this position, center, at this position, center of the square, that is 0, with a, d, c, d, a, इसके दोरा क्या idea, simply आपको, तो यह आप रखिए, magnitude तो सारा का सेम होगा, magnitude के से निकालेगे, magnitude के लिए, तो simple क्या बताया थे आपको, new by 4 pi, new note by 4 pi, simply, dl, length क्या है, 5 cm है, तो dl cross, जब value ही 0 आ रहा है, तो dl cross, r, r भी सब के लिए सेम है, dl, मतलब, dl b by r q, तो यह आपका value आ जाएगा, अगर value निकालना चाहिए, तो हैंस निकल जाएगा, तो, due to a square at the center, center पे हम उसका magnetic field निकाले, अब इस question में आपको बताना है, कि उसके diagonal बाले point, किसी भी एक line के about, आप बताएगे, कि magnetic field, magnetic field at the diagonal, diagonal of, diagonal of a square, अब a square के diagonal के about आप निकाले, पिछला वाले तो आप निकाले थे, उसमें net magnetic field का value 0 आ गया था, अब हम इसमें value भी निकालेंगे, पिछला बाल तो, magnitude y जी हम काम किये थे, क्यों magnitude शारा का सेम आता, अगर magnitude पिछला बाल हमको निकालना होता तो, क्या होता है, simply हम बताएगे, B is equal to mu not by 4 pi, I dl cross r, dl cross r by rq, अब इसको अगर थोरा सा value निकालने के लिए हम यूज़ करेंगे, इसका value आपको पता है, 10 to power minus 7 होता है, अगर उसका value हम निकालते, इसला वाले में तो सिर्फ हम मैगनिटूड निकाल, सिर्फ डिरेक्शन से ही हम उसका काम चला है, मैगनिटूड अगर निकालना हो, तो उसको इस टाइप से करेंगे, आई, इसका value 10 to power minus 7 होता है, करेंट का फ्लो, इस स्क्राइर में कितना हो रहा था, 5 एंपियर, लेंद कितना था, लेंथ आपको पता है, 5 सेंटी मीटर, इसको मीटर में वदलेंगे, 10 to power minus 2 से multiply करेंगे, और डिवाइड बार रेडियस, रेडियस क्या होता है, यहां से perpendicular distance, तो यह perpendicular distance आपको क्या पता था, इसका perpendicular distance, हम यहां से अगर निकाले, तो perpendicular distance आपको simply निकल जाएगा यहां से, यहां से देखिए, यह square है, तो इसका diagonal 45 डिगरी का इंगल बनाएगा, हमको पता नहीं है कि इसका perpendicular क्या होगा, पूरा हाइपोटेनस, पूरा हाइपोटेनस क्या हो जाता है, 5 root 2, यह 5 है, यह 5 ह इसका जो हो जाएगा, यानि पूरा diagonal, D is equal to diagonal of the square, diagonal of the square, क्या हो जाएगा, 5 root 2, 5 root 2 cm, पूरा इसका diagonal हो जाएगा, इसका half diagonal क्या हो जाएगा, 5 root 2 divided by 2, so you will get 5 by root 2, यह perpendicular distance जो होगा, यानि P, P is equal to, यह जो है, perpendicular distance आपको निकालना है, इसका हाइपोटेनस का half किता हो गया, 5 root 2, अब इसमें आप ले लिजे, सिंप्ली, यह आपको 45 degree पता है, इसका हाइपोटेनस का half आपको 5 root 2 पता है, अब इसमें सिंप्ली लगा दीजे, साइन 45, साइन 45 क्या हो जाएगर, इसको प्रपेंडिकुलर, यह आपका P का रोल है, इसको हम कुछ दिर के लिए, जो हमको निकालना है, इसको X ले ले लेते हैं, या P ले लेते हैं, प्रपेंडिकुलर, सो P divided by, इसको हम कुछ दिर के लिए, X ही ले लेते हैं, तो X जो की हमको निकालना है, X, आप हाइपोटेनर्स, हाइपोटेनर्स का है, 5 root 2, simply 5 root 2, अब यहां से P का वैलू आपका निकल जाएगा, P का वैलू क्या निकल जाएगा, 5 root 2, इन तू साइन 45, 5,45 क्या होगा, सिंपली आपको, साइन 45, आपको पता है, root 2 होता है, तो यहां से आपका आजाएगा, 5 by 2, तो परपेंडिकुलर का वैलू है, आपको अगर निकालना हो, तो 5 by 2 आगे, तो अगर वैलू है, तो परपेंडिकुलर क्या है, आपे, आप, आर का वैलू हो जाएगा, 5 by 2, तो इसका क्या कर लेंगे, इसका वैलू और हाँ, यह 5 by 2 सेंटिमीटर में आएगा, तो 10 to power minus 2 से मल्टिप्लाइ करके, लास्टिमें इसका वैलू आजाएगे, इसको बस इजी कर लेंगे, क्या जाएगा, इसको जब इजी करेंगे, तो 10 to power minus 9 आजाएगा, और इसको करेंगे तो 25, आ नीचे क्या आजाएगा, 25 by 4 और 10 to power minus 4 अब इसको थोड़ा सा इजी करेंगे ते यहां पर आपका आजाएग चैसला इतना वेलू आये फोर इंटू यह आपका वेलू आया था पिछले वाले कॉस्चन में हम बताये थे तो जिसमें मैंगिशूट जो है यहां से आप निकाल सकते तो मैंगिशूट क्या आए है आप इसका वेलू आगे